Hello everyone, so today we'll be discussing question number 1466 of Leetcode, which is reorder routes to make all paths lead to city zero, है ना। तो ये जो प्रॉब्लम है ये मेरी ग्राफ प्लेलिस्ट का पार्ट है और ये दिखने में तो बड़ा खतरनाक सा लगता है, है ना। इसका डिस्क्रिप्शन भी काफ़ी बड़ा है तो ऐसा लगता है कि बहुत डिफिकल्ट प्रॉब्लम है, बट ये है नहीं उतना डिफिकल्ट, है ना, समझने में भी ईजी है। तो इसमें देख लेते हैं हमसे पूछा क्या गया है, हमें करना क्या है। हमको ना एक इनपुट में ग्राफ गिवन है, ये बेसिकली एक सिटी का नेटवर्क है, ठीक है। ये क्या है, बेसिकली सिटीज़ हैं, ये सब सिटीज़ है 0 1 2 3 4 5, है ना। और ये क्या रोड्स हैं। अब क्या हुआ, मान के चलो एक टाइम पे रोड ऐसी थी, मतलब 0 से 1 जा सकते थे, 1 से 3 जा सकते थे और 2 से 3 जा सकते थे, है ना। यूनी डायरेक्टेड ग्राफ था, मतलब वन वे रोड्स थी बस। गवर्नमेंट ने ऐसी रोड बनाई कि भाई तुम 4 से 0 जा सकते हो बट 0 से 4 नहीं जा सकते। उसी तरह तुम 4 से 5 जा सकते हो बट 5 से 4 नहीं जा सकते, ठीक है। उन्होंने वन वे बना के बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि क्या हुआ अब डिसाइड कि भाई 0 जो सिटी है, है ना, ये वाला जो 0 सिटी है यहाँ पे एक बहुत बड़ा फंक्शन होने वाला है, ठीक है। अब इस नोड में जितने भी रहने वाले हैं सबको जाना है इस फंक्शन में, लेकिन वो जा नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ये तो वन वे रोड है, है ना। तुम 0 से 1 जा सकते हो, 1 से 0 नहीं जा सकते। तो अब ये गलती करी ना गवर्नमेंट ने, तो उसको सुधारनी पड़ेगी। वो कैसे सुधारेगा? वो क्या करेगा कि 0 से 1 की जो रोड थी, है ना, उसको 1 से 0 कर देगा, है ना। उसी तरह 1 से 3 की रोड थी उसको 3 से 1 कर देगा। क्यों? क्योंकि उसको 1 से 0 जाना है, है ना। और 2 से 3 की रोड वो कुछ नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि तुम ऑलरेडी जा सकते हो 0, है ना। तुमको क्या करना है, एजेस को ऐसे चेंज करना है कि हर नोड 0 तक पहुंच पाए, है ना। बहुत ही बेकार प्लान है, बट अब यही है, अब क्या कर सकते हैं ना, यही हमको बोला गया है करने को। भाई शांति से टू वे रोड बना देते तो कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है भाई। हमको तो जो बोला गया हम वो करेंगे। हमको क्या करना है, बस ये बताना है गवर्नमेंट को कि भाई कौन कौन सी रोड्स का डायरेक्शन चेंज किया जाए, है ना। मिनिमम नंबर ऑफ रोड्स का डायरेक्शन चेंज करना है। भाई गवर्नमेंट को पैसे भी बचाने हैं ना, इसलिए हमको मिनिमम नंबर ऑफ रोड्स बतानी है जिनका डायरेक्शन चेंज करने पे हर नोड 0 तक पहुंच पाए, है ना। तो यहाँ पे वो आंसर 3 है, मतलब n equal to 3, n equal to 3, ये है तुम्हारा आंसर। क्यों? एक तो 1 से 3 जा सकते हो तुम, 3 से 1 नहीं आ सकते, तो तुमको 3 से 1 आना पड़ेगा और 1 से 0 आना पड़ेगा, जिससे तुम 2 से 3 से 1 से 0 पे आ पाओ। उसी तरह तुम 4 से 0 तो आ सकते हो बट 5 से 0 नहीं आ सकते। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्शन है तो इसको पलटना पड़ेगा, तो इसको पलट दोगे तुम 5 से 0 आने लगोगे, तो टोटल n equal to 3 है। अब इसको करना कैसे है, है ना, सोच के तो बड़ा अजीब सा लग रहा है, बट सबसे पहले हम देख लेते हैं हम एक सिंपल सिनेरियो, है ना। यहाँ थोड़ा बड़ा ग्राफ बनाते हैं जिससे हम थोड़ा अप्रोच सोच पाए, है ना। इतने से ग्राफ में तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे, ठीक है। तो एक बड़ा सा ग्राफ बनाते हैं सबसे पहले, ठीक है। ये पूरा एक ग्राफ है जो मुझे गिवन है, है ना। और यहाँ पे 0 पे पहुंचना है हर नोड के थ्रू।
एक चीज़ और है, इन्होंने ये बोल रखा है कि जो पूरा ग्राफ है ना वो कनेक्टेड है, एक ऐसी रैंडम नोड हवा में नहीं घूम रही होगी, है ना, पूरा का पूरा ग्राफ कनेक्टेड है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कौन कौन सी रोड्स को चेंज करना है, ठीक है। अब देखो जैसे कि तुम 0 से 1 जा सकते हो, है ना, यूनिडायरेक्शनल है, मतलब तुम 1 से 0 नहीं आ सकते, तो उस हिसाब से तुमको डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा। तो एक ये रेड लाइन तो आएगी, उसी तरह तुम्हें 2 से भी आना पड़ेगा वापस, है ना, क्योंकि ये रोड को भी पलटना पड़ेगा। 3 से तुम आ सकते हो और 4 से तुम आ सकते हो, ठीक है। तो जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स हैं, ये इसको एक काम करता हूँ ऐसे बना देता हूँ, हाँ, ये जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स हैं उसके थ्रू आंसर क्या आ रहा है, 2 अभी। अब तुम क्या करोगे, देखो भाई ये मान के चलो ये तुम्हारा हेडक्वार्टर्स है, है ना, ये मेन ऑफिस है। अब तुमने क्या किया, ये सेम काम अपने छोटे ऑफिसेस को दे दिया, है ना। छोटे ऑफिसेस मतलब ब्रांचेस बोल दो उनको, ठीक है। तो 1 पे एक ब्रांच है गवर्नमेंट की, है ना, 2 पे एक ब्रांच है गवर्नमेंट की, 3 पे है और 4 पे है। तुमने बोला कि भाई देखो अब जितनी भी बची हुई नोड्स है ना तुम्हारे थ्रू ही आएंगी और कोई शॉर्टकट लेके हवा से नहीं आ जाएंगी। तो सेम काम अब तुम्हें करना है, तुमसे कनेक्टेड जितने भी नोड्स हैं उनसे पूछो क्या वो तुम तक पहुंच सकते हैं, और अगर वो पहुंच सकते हैं तो ठीक है, नहीं पहुंच सकते हैं तो वहां से रोड बदलो। तो 1 भी सेम काम करेगा, है ना। अब 1 के लिए यही प्रॉब्लम डिफाइन हो चुकी है, लेकिन ग्राफ इतना सा है। अब पहले ग्राफ इतना बड़ा था और इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी, है ना। अब क्या है, प्रॉब्लम इतनी सी है, ये वाला जो ग्राफ है ये। तो तुम उनसे भी सेम चीज पूछोगे, क्या तुम मुझ तक पहुंच सकते हो, है ना। तो देखो 5 बोलेगा नहीं मैं तो नहीं पहुंच सकता, तो रोड पलटनी पड़ेगी, ठीक है, इसने पलट दी और इसने भी पलट दी, तो यहाँ से आंसर आया 2। अब सेम चीज़ 2 भी करेगा, है ना, ये वाला जो नोड है, ये वाला जो सब ऑफिस है, छोटा सा ऑफिस है, ये भी सेम चीज़ पूछेगा अपने कनेक्टेड नोड से, क्या तुम मुझ तक आ सकते हो। तो 6 बताएगा हाँ भाई मैं तुम तक आ सकता हूँ, ठीक है, तो तुम्हें यहाँ पे कोई पलटने की ज़रूरत नहीं और कोई कनेक्टेड नोड्स है नहीं। उसी तरह 3 भी पूछेगा 7 से, क्या तुम मुझ तक आ सकते हो। 7 बोलेगा नहीं, हाँ तो रोड पलटना पड़ेगा, तो रोड पलट दो। उसी तरह यहाँ से भी रोड पलटना पड़ेगा। तो यहाँ से क्या क्या आंसर आ रहा है, एक तो 2 आ रहा है और एक यहाँ से एक आंसर आ रहा है और यहाँ से भी एक आंसर आ रहा है। और तुमने यहाँ पे निकाला था टोटल 2, है ना, तुमने बस यहाँ से 2 निकाला था और बाकी सब प्रॉब्लम्स, है ना, जो सब प्रॉब्लम है वहां से कहाँ से आ रहा है आंसर, क्या क्या आंसर आ रहा है, सॉरी, तो यहाँ से 2 आ रहा है, 1 आ रहा है और 1 आ रहा है, तो टोटल क्या हो जाएगा 2 प्लस ये जो तुम्हारी सब प्रॉब्लम है 2 प्लस 1 प्लस 1, है ना, तो ये कितना हो जाएगा 6। ये है तुम्हारा फाइनल आंसर। अब देखो इसमें मैंने क्या क्या कीवर्ड बोले हैं, उसी से तुम्हें समझ में आ जाएगी कि हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे। एक तो सब प्रॉब्लम है ना, सब प्रॉब्लम बोल रहा हूँ मैं, सेम काम करना है, मतलब क्या रिकर्शन, ठीक है, तो मैं रिकर्शन हिट कर गया कि रिकर्शन कर सकते हैं, रिकर्शन से कर सकते हैं। एक चीज़ और, तुम्हें हर नोड पे जाना है, हर नोड से पूछना है, मतलब तुम हर नोड से पूछ रहे हो, 0 1 से पूछ रहा है, 2 से पूछ रहा है, 3 से पूछ रहा है, 4 से पूछ रहा है, उसी तरह 1 5 से पूछ रहा है, 4 से पूछ रहा है, उसी तरह 2 6 से पूछ रहा है, है ना।
मतलब क्या, रिकर्शन और ये एक्सप्लोरेशन, इसका मतलब क्या हुआ, तुम्हें चमकना चाहिए दिमाग में DFS, है ना। तुम्हें ग्राफ को एक्सप्लोर करना है, किसकी हेल्प से, रिकर्शन की हेल्प से, मतलब वो DFS है। डेप्थ फर्स्ट सर्च करना है तुमको। अब तुमको ये तो समझ में आ गया डेप्थ फर्स्ट सर्च करना है, अब इसको करे कैसे, ये इंपॉर्टेंट है। ये तुमने फिगर आउट कर लिया, तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये सोचना कि यहाँ पे DFS लग सकता है विथ अ प्रॉपर रीजन, ऐसे नहीं कि चलो यार ग्राफ का प्रॉब्लम लग रहा है तो DFS लगा सकते हैं, नहीं, यहाँ पे DFS क्यों लगना चाहिए ये तुमने अगर डिड्यूस किया है इस तरीके से, इसका मतलब तुम सीख रहे हो, है ना। ठीक है, तो अब देखते हैं इसमें DFS लगाएं कैसे। कुछ तो प्रॉब्लम्स आने वाली हैं, जो जो प्रॉब्लम्स आएंगी हम उसको सॉल्व करेंगे और फिर DFS लगाएंगे। ठीक है, अभी तक जो मैंने डिस्कस किया वो एक प्रॉब्लम का इंट्यूशन डिस्कस किया है कि DFS कैसे लगेगा। अब जो चीज़ मैं डिस्कस करूंगा वो होगा कि उसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाए और उसके बाद कोड करेंगे, है ना। तो चलो इसको देखते हैं कि इसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाए। ठीक है, तो इसको समझते हैं अब इंप्लीमेंट कैसे करना है। अब यहाँ पे जो मेरे पास ग्राफ है ये 0 तक पहुंचना है मुझे, है ना। और ये क्या है, एडजेसेंसी लिस्ट है पूरे ग्राफ की। मतलब तुम 0 से 1 3 4 तक जा सकते हो, है ना, 1 से 5 6 पे जा सकते हो, 2 से 0 7 जा सकते हो, डायरेक्टेड ग्राफ है। ठीक है, अब इसको करें कैसे, है ना। मैंने क्या बोला था, DFS लगाना है, DFS लगाना है और हर नोड से पूछना है क्या भाई तुम मुझ तक पहुंच सकते हो, है ना, क्या भाई तुम मुझ तक पहुंच सकते हो। और हर नोड मतलब देखो, हर नोड पे तो जा नहीं सकता मैं इस ग्राफ के हिसाब से। अगर मैं 0 से DFS शुरू करूंगा तो मैं 1 पे जा सकता हूँ, 3 पे जा सकता हूँ, 4 पे जा सकता हूँ, 2 पे नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि 2 मेरी तरफ पॉइंट कर रहा है, है ना, यूनिडायरेक्टेड ग्राफ है, that's the problem. अब क्या किया जाए, तो हम एक चालाकी लगाते हैं कि भाई देखो 0 2 तक तो नहीं जा सकता बट 2 0 तक जा सकता है, है ना। उन्होंने बोला है कि ग्राफ कनेक्टेड है, इसका मतलब ये है कि मेरे से डायरेक्टली कनेक्टेड जितने भी नोड्स हैं, है ना, 1 2 3 4, या तो मैं उन तक जा सकता हूँ या वो मुझ तक आ सकते हैं, यही दो पॉसिबल चीजें हैं, है ना। इसका मतलब 2 से 0 के बीच में एक पाथ है जो कि ये है, ये, बट मुझे 0 से 2 भी जाना है। क्यों? जिससे मैं पूछ पाऊँ 2 से कि भाई क्या तुम मुझ तक आ सकते हो। अगर मैं 2 तक जा ही नहीं सकता तो मैं ये पूछूंगा कैसे, है ना, that's the issue. तो एक काम करता हूँ, जब मैं 2 और 0 रजिस्टर कर रहा हूँ, है ना, जब मुझे ये ग्राफ बनाना होगा, ये मैं एडजेसेंसी लिस्ट बना रहा हूँ एक अपने कोड में, 2 और 0 को रजिस्टर कर रहा हूँ, तो जब मैं ये चीज़ रजिस्टर कर रहा हूँ तो मैं एक चीज़ और ऐड कर दूंगा इन्फॉर्मेशन ग्राफ की कि भाई 0 से तुम 2 जा सकते हो बट वो एक्चुअली में 2 नहीं है, वो -2 है। तो तुम स्कैम कर रहे हो, एक छोटा सा वर्चुअल पाथ बना दिया तुमने कि तुम 2 तक जा सकते हो बट ये नेगेटिव है एक्चुअली में, है ना। ये तुम्हारा भ्रम है, मान के चल लो, ऐसा एक डिल्यूजन में रह रहे हो कि तुम एक्चुअली में 2 पे जा सकते हो, है ना, क्योंकि उसके आगे माइनस लगा हुआ है, इसलिए तुम एक्चुअली में 2 तक नहीं जा सकते, बट ये तुम्हारे ग्राफ का हिस्सा है, तो है ना, तुम्हारा ट्रेवर्सल का हिस्सा हो चुका है अब ये। इससे क्या फ़ायदा हुआ? इससे दो फायदे हुए मुझे। एक तो मैं 2 तक जा पा रहा हूँ और उससे मुझे ये भी पता चल रहा है कि क्या वो नोड मुझ तक आ रही है या मैं उस तक जा रहा हूँ। मतलब अगर ये नोड किसी भी नोड पे आया मैं, है ना, 0 से DFS शुरू किया, किसी भी नोड पे आया और वो पॉजिटिव निकला, इसका मतलब मैं उस तक जा सकता हूँ, वो मेरे तक नहीं आ सकता।
है ना। और किसी भी नोड में गया और वो नेगेटिव निकला, मतलब वो मुझ तक आ रहा है, मैं उसके पास नहीं जा रहा हूँ। और मैं यही तो चाहता हूँ, मैं यही तो चाहता हूँ कि भाई नोड मेरी तरफ आए, है ना। तो मुझे क्या करना है, मेरे से जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स है ये, इनका आंसर निकाल लेना है बस, ठीक है। और डीएफएस में क्या करना है, ये जो सब प्रॉब्लम है, ये एक सब प्रॉब्लम है, ये एक सब प्रॉब्लम है, ये एक सब प्रॉब्लम है और ये एक सब प्रॉब्लम है, इनको एक एक करके रिकर्सिव कॉल में भेज देना है। रिकर्शन से करवाऊंगा ये काम। ये आंसर जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड वाला है ना, ये मैं निकाल लूंगा और बचा हुआ आंसर रिकर्शन को निकालने दूंगा। तो यहाँ से आंसर क्या आएगा, देखो ये जो डायरेक्टली कनेक्टेड नोड है, एक ऐसी होनी थी कनेक्टेड, है ना, तो यहाँ से एक आएगा आंसर 1। उसी तरह देखो 2 से तो डायरेक्टली कनेक्टेड है ना, तुम 2 से 0 आ सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे हम पलटना नहीं है रूट को, लेकिन यहाँ पे पलटना है, ठीक है। उसी तरह यहाँ भी पलटना है। तो डायरेक्टली कनेक्टेड नोड से जो भी आंसर आ रहा है वो है 3। अब जो बचा हुआ आंसर है, ये जो नोड्स है, ये भी सेम काम करेंगे जैसा मैंने बताया था। तो यहाँ से जो भी आंसर आएगा, जो भी आंसर आएगा, यहाँ से जो भी आएगा और यहाँ से जो भी आएगा, वो रिकर्शन ऐड कर देगा तुम्हारे आंसर में, तुम्हें उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। That's the thing, ठीक है। तुमको बस ये निकालना है, ये तुम्हारा टास्क है, ये तुम्हारा टास्क है। रिकर्सिव रिलेशन क्या है कि भाई मुझसे जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स हैं उस पर रिकर्सिव कॉल मार देना है, सेम काम करवाना है। बेस कंडीशन क्या है कि भाई जैसे ही कोई भी नोड पे आया है ना, जहां से तुम कहीं ट्रेवर्स नहीं कर सकते वहां से रिटर्न कर जाओ, सिंपल सी बात है, ठीक है। तुम चाहते हो तो इसको थोड़ा सा और बना देता हूँ मैं ग्राफ को, जिससे और समझ में आ जाए, ठीक है। मतलब देखो तुम 1 से 5 6 पे जा सकते हो, बट तुम 1 से 0 भी जा सकते हो, है ना। एक वर्चुअल ग्राफ बना रखा है तुमने, जब तुम 0 से 1 बना रहे थे उसी तरह 0 1 से -0 बनाओ, है ना। उसी तरह 2 के लिए भी वही करो, मतलब 2 0 तक जा सकता है तो 0 और -2 ऐड करना पड़ेगा तुमको, जो तुमने ऑलरेडी कर दिया है। और उसी तरह 7 और -2 भी ऐड करना है, है ना, तो ये -2 ऐड कर दो, मतलब तुम 7 से 2 तक भी जा सकते हो वर्चुअली। ये तुम पूरा बाई डायरेक्टेड ग्राफ बना रहे हो, है ना। यहाँ भी पूरा बाई डायरेक्टेड, ये भी पूरा बाई डायरेक्टेड, यहाँ पे माइनस माइनस ऐड करते जाओ वो नंबर पे, वो नोड पे, जहाँ तक तुम वर्चुअली जा सकते हो, एक्चुअली में नहीं जा सकते। मतलब जैसे कि 0 से 4 है ना, तो 4 को ढूंढो और उसके सामने इसको नेगेटिव करके ऐड कर दो, तो ये हो जाएगा -0, है ना। उसी तरह तुम 3 को ढूंढो तो 3 के सामने ऐड कर दो -0। ऐसे करके तुम ये ग्राफ बना सकते हो। जब तुम्हारा ये ग्राफ बन जाएगा उस हिसाब से तुम पूरे नोड्स पे जा सकते हो, और तुमको बस इस पे ध्यान देना है, है ना। बचा हुआ काम ये वाला सब प्रॉब्लम, ये वाला सब प्रॉब्लम, ये रिकर्शन हैंडल करेगा। इसका जब मैं कोड बताऊंगा तो और अच्छे समझ में आएगा।
तो चलो उसको जल्दी से कोड करते हैं। अगर तुमको DFS आता है और तुम प्लेलिस्ट फॉलो कर रहे हो, तुम उसको खुद से इजीली कोड कर सकते हो। ट्राई करो कोड करने का, सिंपल सी चीज़ है। सिंपल सा DFS लिखना है, पहले एडजेसेंसी लिस्ट बनानी है, फिर DFS लगाना है, एक काउंट वेरिएबल डिक्लेयर करना है, काउंट आंसर जो भी करना है ग्लोबली डिक्लेयर करना, और DFS का जो मेन कॉल है फॉर लूप के अंदर, वहां पे तुमको इसको अपडेट करना है। तुमको सिर्फ फर्स्ट लेयर के लिए टेंशन लेनी है, है ना, जो बची हुई लेयर्स है उसका टेंशन रिकर्शन ले लेगा, ठीक है। तो चलो उसको कोड करते हैं। अब कोड करने के लिए ना कुछ चीज़ें मैंने ऑलरेडी डिफाइन कर ली हैं, जैसे कि ये जो DFS का स्केलेटन कोड है ना, जहाँ पे मुझे DFS run करना है, इसमें क्या क्या भेजूंगा मैं, एडजेसेंसी लिस्ट भेजूंगा, SRC भेजूंगा, सोर्स भेजूंगा और ये विजिटेड एरे भेजूंगा, ठीक है। सेट भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मैंने वेक्टर ऑफ बूल ले लिया है, इससे भी काम चल जाएगा। ये एडजेसेंसी लिस्ट को डिफाइन कर दिया है और ये विजिटेड एरे को भी डिफाइन कर दिया है, जीरो सारे फॉल्स से इनिशियलाइज कर दिया है, है ना। सबसे पहले हम बनाएंगे अपनी एडजेसेंसी लिस्ट, तो वो क्या हो जाएगा, for int I equal to 0, I should be less than connections dot size, है ना, dot size and I plus plus, ठीक है, ये हो गया। अब जैसे मैं कनेक्शन पे आऊँगा, इसका मतलब क्या है कि मैं 0 से 1 तक जा सकता हूँ। तो एडजेसेंसी लिस्ट में क्या पुश करूँगा मैं, 0 से 1 वाला डायरेक्शन, है ना। तो वो हो जाएगा एडजेसेंसी लिस्ट ADJ of, है ना, कनेक्शंस ऑफ क्या है ये, I, 0, ठीक है, I, 0 dot push back connections of I, 1, है ना। समझे क्या किया मैंने? देखो क्या किया मैंने यहाँ पे, 1 को पुश किया 0 की लिस्ट में, है ना। ऐसे करते करते मैं सारे कनेक्शन को पुश करते जाऊंगा। और यहाँ पे एक चीज़ और करना है, है ना, क्या बोला था मैंने कि अगर तुम 0 से 1 जा सकते हो तो 1 से 0 भी जा सकते हो, लेकिन वो जो 0 होगा वो माइनस में होगा, है ना। तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ ऐसा 0, ठीक है, I, 0 और ये I, 1, ये तुम्हारी बन गई एडजेसेंसी लिस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे लगाना है तुमको DFS, तो DFS तुम शुरू करोगे किससे करोगे, ADJ, और SRC क्या है तुम्हारा, 0 से शुरू करोगे DFS और विजिटेड भेजोगे, है ना, ठीक है। तो तुमने यहाँ पे DFS लगाना शुरू किया, तो जैसे ही तुम सबसे पहले आओगे तो विजिटेड में SRC को ट्रू मार्क करोगे कि भाई तुमने देखो इसको विजिट कर लिया, इसको ट्रू मार्क कर दो। तो ये हो गया visited of SRC equal to true, ठीक है। आप क्या करोगे, तुम सोर्स से डायरेक्टली कनेक्टेड जितने भी नोड्स हैं उनसे पूछोगे एक एक करके कि क्या तुम मुझ तक पहुंच सकते हो, है ना, ये क्वेश्चन पूछना है मुझे। तो for auto connected city कहाँ पे मिलेगा मुझे, ADJ SRC, SRC से जितनी भी कनेक्टेड सिटी है वो चाहिए मुझे, है ना। तो सबसे पहले मैं चेक कर लूँगा क्या वो कहीं सिटी विजिटेड तो नहीं है। इसको कॉपी कर लेता हूँ। तो if visited of connected city, है ना, ये अगर विजिटेड नहीं है तभी मैं पूछूंगा, अगर वो ऑलरेडी विजिटेड है तो उससे पूछने का कोई पॉइंट नहीं है, है ना, वहाँ पे जाना ही नहीं है मुझे, नहीं तो मैं ऐसे इन्फाइनाइट लूप में फंस जाऊंगा, है ना। उससे ऑलरेडी पूछ लिया है मैंने, ये कहना चाह रहा हूँ मैं, ठीक है। और एक चीज़ और है, यहाँ पे ABS कर दो। क्यों? क्योंकि जो कनेक्टेड सिटी है ना वो नेगेटिव भी हो सकता है, हमने यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू भी पुश करी है, तो तुम एरे के नेगेटिव पोजीशन थोड़ी एक्सेस कर सकते हो कुछ, है ना, फट जाएगा कोड, इसलिए यहाँ पे इसको एब्सोल्यूट कर दो। अब इससे पूछो क्या कनेक्टेड सिटी पॉजिटिव है। अगर कनेक्टेड सिटी पॉजिटिव है मतलब क्या है, मैं तुम तक आ सकता हूँ, है ना, मैं कनेक्टेड सिटी तक जा सकता हूँ, बट तुम मेरे तक नहीं आ सकते, तो मुझे रोड पलटनी पड़ेगी, मतलब काउंट प्लस प्लस करना पड़ेगा, है ना। अगर ऐसा नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ो। आगे बढ़ो मतलब क्या, मैं रिकर्शन को बोलूँगा अपने सब प्रॉब्लम देके, नया सब प्रॉब्लम देके। सब प्रॉब्लम क्या है, अब जो सोर्स है जैसे कि 0 से 1 हुआ, है ना, तो जो नया सोर्स है वो है 1, तो DFS of ADJ SRC क्या है तुम्हारा कनेक्टेड सिटी, और क्या भेजना है यहाँ पे विजिटेड, ठीक है, कि भाई देखो अब तुम्हें जो बचा हुआ काम है वो 1 को सेम काम करना है, उसके बाद क्या 4 भी सेम काम करेगा, है ना, एक एक करके सबको सेम काम करवाना है मुझे और अपने काउंट को अपडेट करना है। मुझे बस फर्स्ट लेयर की टेंशन लेनी है अभी 0 से 1 और 0 से 4 की, जो कि मैंने इस काउंट में ले ली है, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा काउंट अपडेट हो जाएगा, इसको रन करके देखते हैं। क्या फट रहा है, ओ I am so sorry, देखो यहाँ पे फिर से वही गलती हो गई, ये जो कनेक्टेड सिटी है ना ये नेगेटिव भी हो सकता है, तो यहाँ पे उसको ABS करके भेजो, है ना, ये एब्सोल्यूट करके भेजो, क्योंकि अगर यहाँ पे तुमने इसको नेगेटिव भेज दिया तो ये फिर से नेगेटिव लोकेशन को एक्सेस करेगा, ठीक है। अब देखते हैं, चल जाना चाहिए, हाँ बढ़िया, ठीक है। इसको सबमिट करके देखते हैं, बढ़िया, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। अगर कोई भी दिक्कत है तो let me know in the comments, like कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। बहुत अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स आने वाले हैं अभी ग्राफ में, अभी तो ये सिर्फ अपना ट्रेलर है छोटा सा, बहुत ही इंटरेस्टिंग एल्गोरिदम्स देखेंगे और उनको बहुत ईजी तरीका देखेंगे सॉल्व करने का, ठीक है। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।